अब नेक्स्ट जो बात करेंगे वो बात करते हैं subsets के बारे में। तो subsets क्या होता है? तो सबसेट को मतलब तुम ऐसा समझो, आ, पिता का पुत्र, माता की आ, मतलब माता पिता का, का बच्चा, पुत्र कहो पुत्री कहो जो कह लो। तो सिंपल मतलब ये है कि अब जैसे मान लो ये आइसक्रीम का ब्लॉक है, ठीक है, तो शादी में ऐसा बड़ा वाला आइसक्रीम रखते हैं ना, देखोगे आजकल तो गर्मी भी बहुत है, तो ऐसा टाइप से ये ये आइसक्रीम का क्यूब होता है और इसमें से निकाल निकाल के दे रहे होते हैं, ऐसा ही होता है ना। अब यहाँ से जैसे ही वो निकाल के देते हैं तो यहाँ पे जैसे मान लो ये ऐसा सा डिप्रेशन बना और ये एक इस टाइप की चम्मच होती है जिससे ऐसे निकालते हैं एक स्कूप, और ये स्कूप तुमको ऐसा कटोरी में, छोटा सा कटोरी में दे देते हैं, लीजिए खाइए मजे से आइसक्रीम। तो ये जो आइसक्रीम है ये इस बड़े वाले आइसक्रीम का सबसेट है, यहां से निकला हुआ पार्ट है। तो सबसेट का मतलब नाम से जैसे समझ में आ रहा है, सबसेट मतलब उस सेट से निकला हुआ एलिमेंट जो होता है that is called subset, ठीक है। अब जैसे मान लो आईपीएल है, आईपीएल में बहुत सारे प्लेयर्स हैं, सारे के सारे प्लेयर्स जो खेल रहे हैं आईपीएल में वो किसी ना किसी टीम का हिस्सा है। तो अब जैसे मान लो इधर सीएसके है, तो सीएसके भी क्या है, एक आईपीएल की टीम है ना, एक आईपीएल की टीम है। तो सीएसके कहां से निकली है? आईपीएल से निकली है भाई, ऐसा ही है ना। आईपीएल में सारे टीम्स हैं, राजस्थान रॉयल्स और ये वो आरसीबी हो गया, सीएसके हो गया, मेरे को सब पता नहीं है क्योंकि मैं बहुत बड़ा क्रिकेट फैन नहीं हूं, पर मैंने सोचा कि इससे तुम बहुत अच्छा कोरिलेट कर पाओगे तो मैंने बता रहा हूं। तो आईपीएल है, आईपीएल में बहुत सारी टीम्स है, one of the team is CSK. तो सीएसके कहां से निकली है? आईपीएल से। तो CSK is a subset of IPL, और ये साइन होता है सबसेट का, ये साइन होता है सबसेट का। जैसे एग्जांपल के तौर पे मान लेते हैं कि हमारे पास दो sets हैं, से फॉर एग्जांपल एक दो तीन चार पांच, एक ही सेट है, और इसमें से मैंने क्या किया, एक दो, यहाँ पे ए सेट लिखा और इसमें लिखा एक दो है, तो मैं कह सकता हूं कि, और ये बी है मान लो, तो मैं कह सकता हूं कि A is a subset of B. ऐसे सी टाइप का साइन बना देते हैं और and and we call it subset. तो ये जो साइन है ये सबसेट का है, A is a subset of B, ऐसे बनता है। क्या मेरी बात सबको समझ में आई? क्लियर है? चलिए अगर क्लियर है तो बढ़ते हैं आगे। वैसे हाँ, बताते चलना नीचे कमेंट बॉक्स में कि चीज़ें क्लियर हो रही हैं कि नहीं, और कुछ भी इशू हो do let me know, ताकि मैं उसको अगले वीडियो में सही कर पाऊँ। क्लियर? चल भाई आगे बढ़ते हैं। अब सबसेट का डेफिनेशन मैंने बता दिया, set A is said to be subset of B if every element of A is also an element of B. Definition के हिसाब से तो यही है, बट हम लोग समझ गए मोटा मोटी कि भाई उसी में से निकलना चाहिए। अच्छा एक और बात, हाँ यहाँ पे एक और बात, अब मान लो ये ए तो सबसेट है, मैं मान लेते हैं मैंने एक और चीज बनाई सी जिसमें है वन टू और नाइन, ठीक है। अब देखो इसमें वन और टू तो यहां से निकला हुआ है लेकिन नाइन नहीं है इससे, तो क्या मैं कहूंगा कि ये इसका सबसेट है? नहीं, बिल्कुल नहीं कहूंगा। It is just like C is not a subset of B.
मतलब ये तुम इसको ऐसे समझो कि भाई तुम हो माता पिता के बच्चे, अब तुम्हारा दोस्त आ गया तो ठीक है, या तुम्हारी गर्लफ्रेंड आ गई तो ठीक है, मतलब माता पिता बोलेंगे तुम भी हमारे बच्चे जैसे हो, लेकिन बच्चा थोड़ी हो, मतलब ओरिजिनल थोड़ी हो, ओरिजिनल तो तुम ही हो, समझ रहे हो। तो मुद्दे की बात क्या है कि भाई सबसेट का मतलब होता है एकदम इसी से निकला हुआ, इसी का ओरिजिनल खून होना चाहिए। ऐसे हमारा दोस्त भी, जैसे कहते हैं ब्रदर्स फ्रॉम अनदर मदर, तो वैसा नहीं चलेगा। क्लियर? आगे बढ़ते हैं, moving forward. Subsets, every set is a subset of itself. हाँ, ये जरूर ध्यान दीजिएगा कि every set is a subset of itself. मतलब इंटरेस्टिंगली, हालाँकि इसमें जब मैंने इसको पढ़ा था तो मैं, मेरे को, मैंने सोचा यार इसमें तो कोई लॉजिक ही नहीं है, बट इंटरेस्टिंगली ऐसा होता है कि अगर मान लीजिए वन और टू दो एलिमेंट्स हैं, तो अब इसमें से तुम सबसेट क्या-क्या बना सकते हो। तुम सबसेट बना सकते हो, हो सकता है वन, हो सकता है टू। बंदा तो यही सोचेगा कि यार वन और टू मैंने निकाल लिया, बट इंटरेस्टिंगली इसमें से दो subsets और बनते हैं। एक सबसेट बनता है कि आप इसमें से कुछ ना निकालो तो फाई, तो आपको पता है phi is also a subset of this set. In fact phi is a subset of every set in the world. सच बता रहा हूं, मजाक नहीं कर रहा हूं। तो फाई का मतलब क्या होता है? Empty set. तो ये वैसा सा समझो, ये तो मेरे को फिर भी लॉजिकल लगा था कि हाँ भाई हर जगह हर कमरे में हवा तो है ही है, तो अगर मैं बोलूं हवा एलिमेंट है दुनिया के हर एक कमरे का या हर एक स्पेस का, तो बिल्कुल सही बात है, हर एक कमरे हर एक स्पेस में हवा होता है, अनटिल अनलेस मैं कुछ एकदम स्पेशल वैक्यूम ना बना दो, बट हवा तो होता ही है, ये बात पक्की है। तो phi is a subset of every set, ये लॉजिकल था। पर ये वन कॉमा टू मैं एज इट इज लिख दूं ना, तो ये भी कहलाता है कि this is a subset of A. हाँ सच बता रहा हूं, मजाक नहीं कर रहा हूं। तो अगर आप सारे के सारे एलिमेंट्स निकाल लो और निकाल के एक दूसरा सेट बना दो, से फॉर एग्जांपल बी, तो यहां पे है हालाँकि A is, is equals to B, ये दोनों बिल्कुल बराबर है, पर आप B is a subset of A ये बिल्कुल लिख सकते हो, कोई इसमें बुराई नहीं है। समझ पा रहे हो? तो what I am trying to say कि एवरी सेट, हर set is a subset of itself, वो खुद का ही सबसेट भी होगा, और ये फॉर द फैक्ट आपको याद रखना है, ठीक है। Next is phi is a subset of all sets, ये जो मैंने बताया, and A is a subset of B and B is a subset of A. मतलब अब जाहिर सी बात है जब दोनों बराबर होंगे तो मैं कुछ भी लिख सकता हूं, मैं लिख सकता हूं B is a subset of A या फिर A is a subset of B. तो जब ये दोनों लिख दोगे इसका मतलब ही है कि आपका दोनों सेट बराबर है। समझ पाए? क्लियर है? चलो भाई अब आगे बढ़ते हैं, कुछ ऑब्जर्वेशंस बताता हूं। जैसे ए एक सेट है जिसके अंदर पी, क्यू और एक एलिमेंट है टू कॉमा थ्री का सबसेट। तो ध्यान दीजिए, अब तुम समझ पा रहे होगे कि ये सबसेट है, मतलब ये टू कॉमा थ्री का एक पैकेट बनाया हुआ है, तो ये एक बेसिकली कहीं से निकला हुआ सबसेट है। तो अब P comma Q belongs to A, sorry subset of A, बिल्कुल सही बात है। P comma Q is a subset of A, बिल्कुल सही है।
टू कॉमा थ्री, अच्छा यहां पे एक ब्रैकेट छूट गया, नहीं अच्छा सही है, हाँ, two comma three comma P is a subset of A, ये भी सही है। मतलब हमने यहां से टू कॉमा थ्री निकाला और पी निकाला, तो देखो टू कॉमा थ्री ये निकाला और ये पी निकाला, is a subset of A. अब ध्यान देना, अगर मैं लिखूं यहां पे two comma three, two comma three is a subset of A, तो ये गलत होगा, ये गलत होगा। तो बोलो गलत कैसे होगा? तो पहले मैं दिखाता हूं सही क्या होगा, तब समझ में आएगा गलत कैसे होगा। तो इसका सही वर्जन होगा टू कॉमा थ्री, ये इतना, ये जो कि एलिमेंट है, और एलिमेंट हम थोड़ी लिखते हैं सबसेट, एलिमेंट को किसमें दिखाते हैं, करली ब्रैकेट में। ये देखो पी और क्यू थोड़ी, हमने ऐसा थोड़ी लिखा था P is a subset of A, हमने पी को करली ब्रैकेट में डाला था, तब तो सेट बनेगा सब, इस सेट का एक सबसेट। तो आपको एक ब्रैकेट में डालना होगा, ये आपने ब्रैकेट में डाला। अब आप लिख सकते हैं is a subset of A, sorry अब आप लिख सकते हैं is a subset of A, तो ये अब सही है। तो फिर यहां पे क्या लिखना चाहिए था, तो यहां पे ये वाला एलिमेंट सही, सही तब होता जब मैं लिखता two comma three belongs to A, belongs to A. मतलब जैसे अगर यहां से सिर्फ मेरे को पी निकालना है तो मैं अगर लिखूंगा पी बिलोंग्स टू ए तो बिल्कुल राइट है, लेकिन अगर मैं लिख दूं P is a subset of A, ये गलत है, क्योंकि एक element can't be a subset of any set, only a set can be a subset of some other set. मतलब भाई जाहिर सी बात है ना, इसमें से निकाल के तुम एक सेट बनाओ तब तो उसको कहोगे ना सबसेट, उसका तो नाम ही है सबसेट, छोटा सेट, तो छोटा सेट सेट तो होना चाहिए ना। अब तुम एक एलिमेंट निकाल के लिख दोगे सबसेट तो वो तो गड़बड़ है, समझ पाए? तो हेंस टू कॉमा थ्री सिर्फ एक करली ब्रैकेट में, यहां वाला उठा के आपने लिख दिया सबसेट, ये गलत है। टू कॉमा थ्री ये एलिमेंट के बाहर एक सेट लगा हुआ है, is a subset of A, ये बिल्कुल सही है। क्लियर है? तो अब I guess तुमको समझ में आया होगा, तो जो एकदम स्टार्टिंग में बता रहा था कि ये थोड़ा कंफ्यूजिंग हो सकता है, अब I guess तुमको बेटर समझ में आया होगा, ठीक है।